हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। रीजनिंग से एक और उपयोगी क्लास टॉपिक रहेगा सीरीज परीक्षण, यानी कि सीरीज टेस्ट। लगभग आप लोगों को 225 के आसपास सवाल कवर कराऊंगा। ये आज पार्ट फर्स्ट है इसका। इसी प्रकार से आप लोगों को लगातार लगभग 250 के समथिंग में सवाल कवर करा दूंगा, जो कि आपके प्रत्येक एग्जाम के लिए काफ़ी और ख़ास होंगे। देखिए, सबसे पहला सवाल देखिए, जो कि एसएससी ऑनलाइन सीएचएसएल ट्रायल फर्स्ट 4 मार्च 2018 की परीक्षा में पूछा गया था। उन्नीस कॉमा नौ, अट्ठाईस कॉमा सैंतीस कॉमा पैंसठ आगे क्या। आप लोगों को भी थोड़ा समय बिल्कुल दिया जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, और आप लोग जो हल करें ना, तो आप लोग इस वीडियो को रोक लें, है ना। जैसे कि क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिखाई दिया, वीडियो को आप लोग तुरंत रोक लें, पहले अपना लॉजिक लगाएं, फिर आप मेरे द्वारा बताए गए लॉजिक को मैच करें और अपना आंसर देखें सही बैठता है तो। देखिए, इसने किया क्या है, इसमें 19 प्लस 9 दोनों को जोड़ा है, जोड़ के 28 लिख दिया है, क्योंकि 19 और 9 28 होते हैं। फिर अगली लाइन में 28 और 9 दोनों को आपस में जोड़ा गया, 28 और 9 37 होते हैं, यहाँ लिख दिया। अगली लाइन में 28 और 37 दोनों को जोड़ा गया है, यानी कि पहली बार जो जोड़ा गया है, पहली बार इन दोनों को, अगली बार इन दोनों को, अगली बार इन दोनों को, तो अब अगली बार आप इनको जोड़ दीजिए, यानी कि 65 के साथ आप जोड़ दीजिए 37 को। तो 65 के साथ 37 जोड़ोगे तो क्या आएगा दोस्त, ये आ जाएगा आंसर 102, जो कि विकल्प सी में बिल्कुल राइट दे रखा है। बहुत ही सिंपल सवाल था, ठीक है। चलिए इसी क्रम में सवाल नंबर 2 को देखते हैं। उनचास, छियालीस, तैतालीस, चालीस प्रश्नवाचक आगे क्या। तो देखो उनचास, उनचास में से इसने किया क्या है, तो उनचास में से इसने माइनस तीन किया है, माइनस तीन करके फोर्टी सिक्स लिख दिया। फोर्टी सिक्स में से फिर से माइनस तीन किया, फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में से फिर से माइनस तीन, फोर्टी, फोर्टी में से माइनस तीन करोगे, यानी प्रत्येक बार माइनस तीन हुआ है, कितना आएगा थर्टी सेवन। और मैच करिए आंसर तो आपका थर्टी सेवन है। थर्टी सेवन में से यदि माइनस तीन करने पर चौंतीस आता है, जो कि ऑलरेडी आ रहा है। तो इस प्रकार एसएससी ऑनलाइन सीएचएसएल ट्रायल फर्स्ट 4 मार्च 2018 की परीक्षा में पूछा गया सवाल, और आंसर था इसका सैंतीस, है ना। बहुत ही बढ़िया लॉजिक था, सिंपल लॉजिक था। आगे आइए अगले सवाल पे, सवाल नंबर 3, थोड़ा सा बड़ा सवाल है तो आप लोगों को समय मिलना चाहिए।
समय मिलना चाहिए, है ना। बहुत ही सिंपल है, एक बार के लिए सोचे तो ये, है ना। सवाल नंबर तीन लगाइए लॉजिक, वीडियो को रोक लीजिए, है ना, फिर अपना पहले हल कर लो आप लोग, फिर मेरे हल से मिला लेना। देखिए 216 दूना कितने होते हैं, 432, 432 दूना कितने होते हैं, यानी प्रत्येक बार इसमें गुना दो, यहाँ भी गुना दो, है ना। यहाँ 432 दूना आठ सौ चौंसठ, आठ सौ चौंसठ में भी क्या किया है, गुना दो किया है, कितना हो गया, 1728 हो गया, है ना। यानी प्रत्येक बार गुना दो, या फिर आप लोग ऐसे कर लीजिए, 728 को भाग कर दिया दो से और लिख दिया कितना, लिख दिया आठ सौ चौंसठ, आठ सौ चौंसठ को भाग कर दिया दो से, लिख दिया चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस को भाग दिया दो से कितना, दो सौ सोलह लिख दिया। अब इस दो सौ सोलह को आप लोग भाग दोगे दो से तो कितना आएगा, वन जीरो एट, यानी एक सौ आठ। विकल्प बी वाला बिल्कुल सही है, एक सौ आठ राइट आंसर है। चलो सवाल नंबर चार पर आ जाते हैं। सवाल नंबर चार है छियालीस, इकतालीस, पैंतीस, तीस, प्रश्नवाचक उन्नीस, तेरह, यानी प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा, प्रश्नवाचक के स्थान पे। तो देखो लॉजिक लगाओ फटाफट से, बढ़िया सवाल है। इसने किया क्या है, छियालीस में से इकतालीस यानी कितना, माइनस पाँच, इकतालीस पैंतीस माइनस छः, और पैंतीस में से फिर तीस गए तो कितना, है ना, पैंतीस में से आ, मतलब लेके आया है ये तीस, तो कितना माइनस पाँच किया है, है ना, यानी एक बार माइनस पाँच, अगली बार माइनस छः, फिर माइनस पाँच, तो जाहिर सी बात है माइनस छः होगा। अब इस माइनस छः को करते हैं, तीस में से माइनस छः करें तो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर। अच्छा लॉजिक और बढ़ाओ आगे, फिर माइनस पाँच करोगे तो चौबीस में से माइनस पाँच यदि हम करते हैं तो उन्नीस आता है, बिल्कुल ठीक है, और उन्नीस में से माइनस छः करते हैं तो फिर तेरह आता है, बिल्कुल ठीक है। यानी माइनस पाँच और माइनस छः की सीरीज़ काम कर रही है, तो इस प्रकार से आंसर आप लोगों का ट्वेंटी फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर पाँच पे आ जाते हैं। चौदह, सत्रह, इक्कीस, चौबीस, अट्ठाईस, इकतीस, आगे यहाँ प्रश्नवाचक में क्या आएगा। SSC online CHSL exam try first ग्यारह मार्च 2018 सेकंड पाली में पूछा गया क्वेश्चन। तो देखिए इसने किया क्या है, बहुत ही सिंपल है। इसने चौदह से सत्रह यानी कि प्लस तीन, चौदह प्लस तीन सत्रह, सत्रह से इक्कीस यानी कि प्लस चार कर दिया, इक्कीस प्लस तीन यानी कि चौबीस, चौबीस प्लस चार यानी एक बार प्लस तीन, अगली बार प्लस चार, प्लस तीन प्लस चार, प्लस तीन प्लस चार, तो अट्ठाईस यहाँ प्लस तीन हो जाएगा, बारी आएगी प्लस चार की, इकतीस और चार कितना हो जाएगा पैंतीस, जो कि राइट आंसर सी विकल्प में दे रखा है पैंतीस। ठीक है भैया, चलो जी सवाल नंबर छः पे आ गए। एक सौ आठ, एक सौ चार, सौ छियानवे, बानवे, आगे यहाँ क्या आएगा।
बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। देखिए 108 104 यानी किससे आ रहा, माइनस चार। 104 और 100 की आप लोग तुलना कीजिए, क्या आएगा, कंपैरिजन करिए। 104 100 यानी कि यहाँ भी माइनस चार कर दिया। 104 में से माइनस चार करके कितना लिख दिया, 100। 100 में से फिर माइनस चार करेंगे तो 96, 96 में से माइनस चार किया 92, और इस 92 में से यदि हम लोग माइनस चार करते हैं तो कितना आएगा, 88। तो 88 जो कि विकल्प ए में बिल्कुल राइट आंसर दे रखा है, राइट आंसर ही इसका 88 है, ठीक ना। और ये एग्जाम भी लिख रहा है SSC online CHSL tier first exam 11 मार्च 2018 सेकंड पाली में पूछा गया था। आगे देखते हैं अगले सवाल पे, नौ तेरह पन मतलब नौ तेरह अठारह चौबीस इकतीस, आगे इस प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा। ये बढ़िया सवाल है भाई, सवाल नंबर सात। वीडियो पसंद आए तो एक बार ही प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए नौ प्लस चार कितना होता है, तेरह, तेरह प्लस पाँच कितना होता है, अठारह, अठारह प्लस छः कितना होता है, चौबीस, यानी चार पाँच छः है ना। चौबीस प्लस सात कितना होता है, इकतीस। तो जाहिर सी बात है यहाँ चार जुड़ा, यहाँ पाँच जुड़ा, यहाँ छः, यहाँ सात, तो अब की बार आठ की बारी है। इकतीस प्लस आठ कितना हो जाएगा, उनतालीस। तो इस सवाल का राइट आंसर जाएगा ए विकल्प के साथ में, ए विकल्प में ही उनतालीस लिखा हुआ है, ठीक है भैया। तो ए विकल्प बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन। चलिए जी अगले सवाल पे आ जाइए, सवाल नंबर आठ बहुत ही बेहतरीन सवाल है। एक सौ बानवे, एक सौ छियासी, एक सौ अस्सी, एक सौ चौहत्तर प्रश्नवाचक और एक सौ बासठ, आखिर क्या आएगा? आखिर यहाँ प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा? एक सौ छियासठ आएगा, अड़सठ आएगा, एक सौ सत्तर आएगा, एक सौ चौंसठ आएगा। तो देखिए इसने किया क्या है, एक सौ बानवे से एक सौ छियासी लाया है, यानी कि माइनस छः किया है। एक सौ छियासी से एक सौ अस्सी लाया है, ये भी यहाँ माइनस छः किया है। एक सौ अस्सी से एक सौ चौहत्तर लाया, यहाँ भी माइनस छः, तो जाहिर सी बात है माइनस छः माइनस छः माइनस छः हुआ है। तो एक सौ चौहत्तर में से जैसे ही माइनस छः किया जाएगा क्या आ जाएगा, एक सौ अड़सठ आ जाएगा दोस्तों। और एक सौ अड़सठ में से माइनस छः करके यदि एक सौ बासठ आता है तो बिल्कुल सही आपकी सीरीज काम करेगी। तो इस प्रकार से आपका एक सौ अड़सठ आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा दोस्त। क्लियर। आगे आ जाते हैं सवाल नंबर नौ की तरफ। नौ अट्ठाईस छियासी दो सौ इकसठ सात सौ सतासी, आगे प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा? बहुत ही बढ़िया सवाल है, ये भी बहुत ही बढ़िया सवाल है। और ये एग्जाम था जिसमें पूछा गया था ये question SSC CHSL tier first 14 मार्च 2018 की फर्स्ट पाली में क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए इसने किया क्या है, नौ से अट्ठाईस लाया है, यानी कि नौ गुना तीन प्लस एक, यानी कि नौ तिया सत्ताईस प्लस एक कितना हो गया, अट्ठाईस।
दूसरी बार सीरीज में लगाया है अट्ठाईस गुना तीन प्लस अट्ठाईस दिया कितने हो गए, अट्ठाईस दिया हो गए भैया चौरासी। चौरासी में कितना जोड़ा है, तो चौरासी में अब की बार जोड़ा है इसने दो, पहली बार एक, यहाँ दो, यानी गुना तीन और प्लस बार बार एक बढ़ता चला जा रहा है। तो अगली बार छियासी गुना तीन, तो छियासी गुना तीन प्लस तीन होगा अब की बार, छः तिया अठारह, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस, है ना, पच्चीस प्लस तीन यानी कि जोड़ के कितना हो जाएगा दो सौ इकसठ। तो यहाँ आपको पता चल गया गुना तीन प्लस तीन यहाँ तक हो चुका है। यहाँ से आगे क्या है, तो यहाँ से आगे है दो सौ इकसठ गुना तीन प्लस चार, आगे इतना आ जाएगा जुड़ के। तो इसमें आपको क्या करना है, सात सौ सत्तासी गुना तीन प्लस पाँच करके जो आएगा वही आपका उत्तर होगा। सात या इक्कीस कर दें गुना इसकी, सात या इक्कीस का एक हासिल दो, है ना, आठ या चौबीस और दो छब्बीस का छः हासिल दो, सात या इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो गया तेईस, प्लस पाँच और जोड़ दो इसमें, पाँच और जोड़ देते हैं इसमें, तो कितना हो जाएगा पाँच और एक छः, यानी कि ये भी छः और ये भी आपका तीन, यानी कि तेईस सौ छियासठ, तेईस सौ छियासठ जो कि ए विकल्प में बिल्कुल राइट दे रखा है। सीरीज देख लो, सीरीज बहुत काम की थी और ऐसी सीरीज आपको देखने के लिए एग्जाम में मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्त सवाल नंबर दस की तरफ। एक सौ बावन, एक सौ चौंसठ, एक सौ छिहत्तर, एक सौ अट्ठासी, प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा दो सौ बारह। फटाफट से वीडियो रोक लिया करिए, पहले हल कर लो फिर अपना उत्तर मैच कर लेना, है ना भैया। चलिए बहुत बढ़िया, देखिए एक सौ बावन से एक सौ चौंसठ लाया है, यानी प्लस बारह किया है इसने। अच्छा एक सौ चौंसठ से एक सौ छिहत्तर लाया, यहाँ भी प्लस बारह किया है। एक सौ छिहत्तर से एक सौ अट्ठासी किया है, तो ये भी यहाँ बारह है, है ना, हर बार बारह जोड़ रहा है। तो एक सौ अट्ठासी में दोस्त जैसे ही आप लोग बारह जोड़ोगे, एक सौ अट्ठासी प्लस बारह कितना हो जाएगा, तो ये टू हंड्रेड हो जाएगा। और टू हंड्रेड में यदि बारह जोड़ने से दो सौ बारह प्राप्त होता है तो सीरीज सही काम किया है। तो यानी कि बारह जोड़ने के बाद में क्या आया है दो सौ, है ना, तो आंसर सी विकल्प है आपका। चलिए सवाल नंबर ग्यारह पे आ जाते हैं। सत्रह, उन्नीस, बाईस, चौबीस और सत्ताईस, आगे क्या आएगा प्रश्नवाचक के स्थान पे, जरा बताओ। सवाल नंबर ग्यारह, सत्रह, उन्नीस, तो देखिए बहुत ही सिंपल है। कैसे, सत्रह प्लस दो यानी कि पहले दो जोड़ दिया, उन्नीस से बाईस यानी प्लस तीन कर दिया, है ना, बाईस से चौबीस यानी कि प्लस दो कर दिया, चौबीस से सत्ताईस प्लस तीन यानी पहले दो फिर तीन, पहले दो फिर तीन, अब की बारी किसकी है दो की, तो सत्ताईस और दो कितना हो जाएगा उनतीस, जो कि विकल्प बी में बिल्कुल राइट दे रखा है।
आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर बारह की तरफ। चौदह, अठारह, इक्कीस, पच्चीस, अट्ठाईस प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा? और वीडियो पसंद आ रही हो तो एक बार सभी लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे भाई। देखिए चौदह प्लस चार, चौदह प्लस चार अठारह, अठारह प्लस तीन इक्कीस, है ना, इक्कीस प्लस चार पच्चीस, पच्चीस प्लस तीन अट्ठाईस, यानी प्लस चार प्लस तीन, प्लस चार प्लस तीन, लास्ट था प्लस तीन, आपकी बारी है प्लस चार की, तो अट्ठाईस और चार कितना हो जाएगा बत्तीस। तो क्वेश्चन वाचक के स्थान पे क्या आ जाएगा दोस्त, बत्तीस आ जाएगा, ठीक है ना। प्रैक्टिस करो अच्छे से, सीरीज रोक देती है एग्जाम में। आगे चौदह, इक्कीस, पैंतीस, उनचास, चौरासी, आगे क्या आएगा जरा बताओ, आगे क्या आएगा, ठीक है ना, आगे क्या आएगा, चौदह, इक्कीस, पैंतीस, उनचास, चौरासी, ठीक है। चलिए देखिए इस क्वेश्चन में मिस्टेक है, है ना, एसएससी की तरफ से इसे गलत करार दिया था। एसएससी तेरह सितंबर 2017 की पाली में पूछा गया था और एसएससी ने इसे गलत करार दिया था, ठीक ना, इसे गलत करार दिया था क्योंकि यहाँ जो सीरीज ऊपर दे रखी है वो गलत दे रखी है, ठीक है, तो इसलिए आप लोग भी इसे गलत ही करके छोड़ देना, ठीक है। अच्छा ये, ये चीज़ और लिखा है इन्होंने कि ये जो संख्या है ना, ये चौदह, इक्कीस, पैंतीस, छप्पन और एक इक्यानवे और एक सौ सैंतालीस होनी चाहिए थी, है ना, एक सौ सैंतालीस ये सीरीज होना चाहिए था। ये जो सीरीज है ऊपर वो गलत लिखा हुआ है सारी की सारी। आगे आ जाते हैं सवाल नंबर चौदह की तरफ, मैंने शामिल कर लिया था, है ना। सवाल नंबर चौदह, दो, तीन, दस, उनतालीस प्रश्नवाचक और ग्यारह सौ पचहत्तर, आगे क्या आएगा प्रश्नवाचक के स्थान पे, इस जगह क्या आएगा, ठीक है भैया। तो देखो इसने किया क्या है, यहाँ देखो दो, दो गुना दो माइनस एक, दो दूना चार, चार माइनस एक करके तीन लिख दिया यहाँ पे। आगे तीन, ठीक है, तीन, तीन के साथ में क्या किया इसने, यानी तीन गुना तीन, तीन गुना तीन प्लस एक, एक बार माइनस एक था, एक बार प्लस एक। अब यहाँ देखो दस गुना चार, पहले गुना दो माइनस एक, फिर गुना तीन प्लस एक, अब की बार इसने किया है दस गुना चार माइनस एक, यानी कि हर बार गुना में भी अंक बढ़ जाता है और एक बार माइनस है एक बार प्लस है। अब यहाँ करेंगे हम लोग उनतालीस गुना पाँच प्लस एक, ये उत्तर होगा। नौ पंजे पैंतालीस का पाँच हासिल कितना चार, पाँच तिया पंद्रह और चार कितने हुए उन्नीस प्लस एक होगा, यानी कितना आएगा एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे किस विकल्प में दे रखा है, विकल्प ए में दे रखा है, एक सौ छियानवे ए विकल्प राइट है। पंद्रहवां नंबर सवाल करते हैं, दो कौमा पाँच कौमा ग्यारह कौमा तेईस, आगे प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा, जरा बताओ क्या आएगा। तो देखो दो से पाँच आया है, यानी कि दो गुना दो प्लस एक करके क्या आया पाँच, है ना। ऐसे ही पाँच गुना दो प्लस एक करके क्या आया ग्यारह, पाँच गुना दस और एक ग्यारह, और ग्यारह गुना दो प्लस एक, ग्यारह दूना बाईस और एक कितना हो गया तेईस। ऐसे ही तेईस के साथ हम लोग गुना दो प्लस एक करेंगे, तेईस दूना कितना हो गया छियालीस, छियालीस प्लस एक कितना हो जाएगा सैंतालीस, और सैंतालीस विकल्प ए में बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सोलह की तरफ, दो तीन सात सोलह बत्तीस प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा, दो तीन सात सोलह बत्तीस, जरा बताओ क्या आएगा। जितना प्रैक्टिस कर लोगे उतना बहुत बढ़िया है भाई, जितना प्रैक्टिस कर लोगे उतना बहुत बढ़िया है। बताओ जरा क्या आएगा, आपके लिए भी टाइम है। देखो इसने किया क्या है, दो के साथ एक का वर्ग जोड़ दिया, यानी कि दो के साथ एक का वर्ग करके जोड़ा, दो और एक कितना हो गया तीन। अब यहाँ जो इसने तीन दे रखा है, इसने फिर किया क्या है, तीन के साथ में दो का वर्ग जोड़ दिया, दो का वर्ग कितना होता है चार, तो चार प्लस तीन कितना हो जाएगा सात। पहली बार एक का वर्ग जोड़ा है, अगली बार दो का वर्ग, तो इस सात के साथ में इसने किया क्या है, इसने अब की बार तीन का वर्ग जोड़ा है, तीन तिया कितना हो गया नौ, नौ और सात कितना हो गया सोलह, है ना, तीन का वर्ग। अगली बार इसने क्या किया, चार का वर्ग जोड़ा है, तो सोलह प्लस, है ना, सोलह प्लस चार का वर्ग सोलह ही हो जाएगा, तो ये बत्तीस हो गया। अब अगली बार बत्तीस के साथ में हमें क्या करना है, पाँच का वर्ग जोड़ना है, पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, तो बत्तीस और पच्चीस कितना हो जाएगा सत्तावन। विकल्प ए बिल्कुल राइट है। देखो कितनी बेहतरीन सीरीज थी, है ना, कितनी बेहतरीन सीरीज थी ये, ध्यान से देखना ये क्वेश्चन। आगे बढ़िए सवाल नंबर सत्रह की तरफ, आठ ग्यारह चौदह सत्रह बीस प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा।
आठ, ग्यारह, चौदह, सत्रह, बीस, क्या आ सकता है जरा बताओ तो। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। आठ प्लस तीन ग्यारह, ग्यारह प्लस तीन चौदह, चौदह प्लस तीन सत्रह, सत्रह प्लस तीन बीस, तो तीन ही तो जोड़ने, बीस और तीन कितना हो गया तेईस। इससे आसान सीरीज क्या होगी। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर अठारह की तरफ। अठारह, चौदह, दस, छः, अरे सिंपल, बहुत सिंपल। अठारह में से माइनस चार कर दिया चौदह, चौदह में से माइनस चार कर दिया दस, दस में से माइनस चार किया कितना आ गया छः, छः में से माइनस चार करो कितना आएगा दो। बहुत बेहतरीन सीरीज है ना। तो यहाँ भी क्या आएगा भैया, ये दो आ जाएगा। चलो उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उन्नीस नंबर पाँच, आठ, बारह, सत्रह, तेईस, इस प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा दोस्त, जरा बताओ। वीडियो को पसंद आ रही हो तो एक बार शेयर जरूर मार दो भाई वीडियो को। देखिए पाँच प्लस तीन कितना हो गया आठ, आठ प्लस चार बारह, बारह प्लस पाँच सत्रह, सत्रह प्लस छः तेईस, और तेईस और सात कितना होगा तीस। तो आंसर क्या है बी, यानी कि पहले तीन जोड़ा, फिर चार जोड़ा, फिर पाँच जोड़ा, फिर छः, फिर अब लास्ट में सात जोड़ देंगे, एक एक बढ़ता चला जा रहा है। आगे आ जाते हैं तैंतालीस, पैंतालीस, पचास, साठ, प्रश्नवाचक एक सौ तीन, क्या आ सकता है जरा बताओ तो। देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये ऑनलाइन एसएससी एग्जाम स्टेनोग्राफर का एग्जाम था, ग्रेड सी एवं ग्रेड डी का, तेरह सितंबर 2017 की प्रथम पाली में पूछा गया था ये क्वेश्चन। ठीक है भैया, इसमें लॉजिक क्या है, तो इसने देखिए तैंतालीस से पैंतालीस लाया, कैसे लाया भैया ये, इसमें जोड़ा है तैंतालीस के साथ साथ में, है ना, तैंतालीस के साथ साथ में प्लस एक का वर्ग प्लस एक करके, यानी कि तैंतालीस एक का वर्ग एक प्लस एक लाया कितना पैंतालीस। अगली बार क्या किया है इसने, पैंतालीस के साथ में दो का वर्ग प्लस एक जोड़ दिया, है ना, यानी कि पैंतालीस और दो का वर्ग कितना हो गया चार, उनचास और एक कितना हो गया पचास। इससे अगली बार में क्या किया है, इससे अगली बार में देखिए यहाँ दो का वर्ग था, यहाँ एक का वर्ग, तो अगली बार में इसने पचास के साथ में यहाँ किया है प्लस तीन का वर्ग और एक, पचास का पचास और तीन का वर्ग नौ और एक कितना हो गया भाई पचास और नौ उनसठ और एक कितना हो गया साठ, सही लिखा है। अब यहाँ से आगे क्या किया है, यहाँ से आगे होगा साठ का साथ में चार का वर्ग जोड़ना है प्लस एक जोड़ना है, ठीक है। चलो साठ तो ये चार का वर्ग सोलह आ गया प्लस एक तो ये हो जाएगा आपका छिहत्तर और एक कितना सतहत्तर, तो सतहत्तर आपका राइट आंसर होगा। और लास्ट टाइम किया होगा इसने सतहत्तर के साथ साथ में चार का यानी कि पाँच का वर्ग जुड़ गया होगा, पाँच का वर्ग पच्चीस प्लस एक जुड़ गया हो गया, तो सतहत्तर और पच्चीस कितने हो जाएंगे सात पाँच बारह, ये हो जाएंगे एक सौ दो और एक सौ तीन, बिल्कुल ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या जाएगा, राइट आंसर जाएगा सतहत्तर। लॉजिक आपने देख ही लिया है, बहुत बेहतरीन लॉजिक है।
आगे बढ़ते हैं, बारह, अठारह, सत्ताईस, चालीस पॉइंट पाँच, आगे क्या आएगा? ये बहुत ही बढ़िया सवाल है भाई, बहुत ही बढ़िया सवाल है, जरा बताओ क्या आएगा। देखिए इसने किया क्या है, इसने बारह से अठारह लाया है, कैसे? तो बारह से अठारह आप कहेंगे छः का अंतर हो गया, फिर नौ का अंतर हो गया, फिर आगे अंतर गड़बड़ में आ जाएगा। इसने किया क्या है, बारह से अठारह लाया है तो बारह में इसी का आधा जोड़ा है, यानी कि बारह का आधा कितना आया, छः, इसका आधा करके इसमें जोड़ दिया अठारह ले आया। अठारह में इसी का आधा करके, अठारह में अठारह का ही आधा नौ करके जोड़ दिया सत्ताईस आ गया। अभी जो सत्ताईस है, सत्ताईस में इसी का आधा किया सत्ताईस में तो तेरह पॉइंट पाँच आया, तो तेरह पॉइंट पाँच यानी कि जोड़ के यहाँ कर दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से चालीस के साथ में इसी का आधा जोड़ा जाएगा, चालीस पॉइंट पाँच के साथ में इसी का आधा जोड़ा जाएगा, तो इसी का आधा कर लीजिएगा भैया, कितना हो जाएगा, चालीस का आधा बीस दशमलव दो पाँच हो जाएगा, है ना। कितना हो जाएगा, बीस दशमलव दो पाँच यहाँ से हो गया, है ना, बीस दशमलव दो पाँच यानी कि पाँच पाँच दो सात जीरो, यानी कि हो जाएगा साठ पॉइंट सात पाँच, यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि संख्या में उसी का आधा करके जोड़ के आगे लिख दिया बस। अगला देखिए पाँच सौ तैंतालीस, तीन सौ सत्ताईस, दो सौ दो, प्रश्नवाचक एक सौ ग्यारह, एक सौ तीन। आखिर लॉजिक क्या है भाई, लॉजिक क्या है? देखिए भैया इन दोनों के बीच अंतर देखिए, इन दोनों के बीच अंतर कितने का, आठ का अंतर है भाई, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। इन दोनों के इन दोनों के बीच अंतर कितना है, दो सौ दो और सत्ताईस के बीच, तो यानी कि एक सौ पच्चीस का अंतर है। इन दोनों के बीच कितना लॉजिक है, तो भैया इन दोनों के बीच दो सौ सोलह का लॉजिक है। जाहिर सी बात है ये छः का वर्ग है, ये पाँच का वर्ग है और ये आपका दो का वर्ग है, दो का वर्ग, पाँच का वर्ग, छः का वर्ग, है ना। तो दो का वर्ग आठ हो गया। अब बीच में किसका वर्ग आएगा, फिर बीच में आएगा दो के वर्ग के बाद में तीन, मतलब दो का वर्ग नहीं, दो की पावर तीन, आठ, है ना। ये पाँच की पावर, ये पाँच की पावर तीन है, ये छः की पावर तीन है, ये दो की पावर तीन है, है ना। तो दो के बाद में फिर किसकी पावर तीन आएगी, फिर आएगी तीन की पावर तीन, यहाँ लिखी जाएगी। तीन की पावर तीन का मतलब कितना हो गया, तीन तीन नौ होती है सत्ताईस, सत्ताईस जोड़ दो एक सौ ग्यारह के साथ में, एक सात आठ दो और एक तीन, यानी कि एक सौ अड़तीस आ गया, एक सौ अड़तीस। अब एक सौ अड़तीस से दो सौ दो, यानी कि यहाँ क्या जुड़ेगा भाई, तो यहाँ जुड़ा है, ये जुड़ा है चार की पावर तीन, यानी कि चौंसठ जुड़ा है। अब देख लो चौंसठ और एक सौ अड़तीस होते हैं ना दो सौ दो, तो एक सौ अड़तीस ही इस सवाल में राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि क्या जोड़ रखा है, घन जोड़ रखा है, याद रखना।
अगला देखिए तीन सात तेरह सत्ताईस तिरपन, आगे क्या आएगा? तीन सात तेरह सत्ताईस तिरपन एक सौ सात आएगा क्या? तो कैसे देखो, तीन गुना दो प्लस एक, यानी कि तीन गुना दो प्लस एक कितना आया? तीन दूना छः और एक सात, यानी सात गुना दो माइनस एक, एक बार गुना दो प्लस एक, एक बार गुना दो माइनस एक, तेरह गुना दो प्लस एक है ना, सत्ताईस गुना दो माइनस एक है ना, तिरपन दूनी होते हैं एक सौ छः, और एक सौ छः के साथ में एक जुड़ जाएगा है ना, क्योंकि प्लस एक, पहले प्लस एक फिर माइनस एक फिर माइनस मतलब प्लस एक फिर माइनस एक, अब की बार प्लस एक की बारी है, तो एक सौ सात इस सवाल में राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भैया, तो ये तेईस सवाल थे आज की वीडियो में। कल फिर से लेकर आऊँगा एक और उपयोगी क्लास आप लोगों के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।